अपने सब्सक्राइबर मैं तुम है दूंगा अब तो तुम के तो जिने भी मेरा कल का वीडियो समझ में आया उनके लिए वेल्कम टू डी ड़ी ट्राइब और जिने भी नहीं समझ में आया है वो जाके डोरे मोन देखो एक बुद्धी जीवी ने तो कमेंट किया था चूतिया तुने जित्ती रिस्पेक्ट कमाई थी सब गवादी तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप सभी लोग को बताना चाहूंगा कि जो भी मैं ड्राइंग दिखाऊंगा उसकी इंस्टेग्राम आईडी और अगर यूट्यूब लिंक उन्हों ने दिया होगा तो यूट्यूब लिंक मैं दोनों ही दे दूँगा आप चाहें यूटूब पर फॉलो कर सकते हैं इंस्टेगराम पर फॉलो कर सकते हैं और मैं चाहता हूँ आप लोग इन्हों दूसरे को फॉलो करें जिसको भी वो वो आर्ट स्टा memoir कर सकता है और इंडियन आट कम्मूनिटे को आगे बढ़ाते हैं पहली ड्राइंग इन्हों ने भेजा है और बहुत ही गजब का कूल डूट बना रखे हैं, मुझे ग्लासेज बहुत अच्छे लग रहे हैं, मतलब हेक्जागोनल शेप के हैं हैं जो बहुत ही रियालिस्टैक आईज है घाईंवे जाहा है Umm想 रहें बहुत ही अच्छा है, और मुझे लगता है जो फ्रेंड हैं अब मुझे पता नहीं की हो वैसा फोटो में था की नहीं लेकिन थोड़ा सा अगर इंप्रूव हो सकता था तो वो बहुत अच्छा लगता और ये नरेंदर मोधी बनाया है इन्होंने और बहुत ही अच्छा औरा दिया है वाइट वाइट सा लुक दिया है जैसा कि एक नॉर्मल टिपिकल नेता का लुक होता है तो बहुत ही अच्छा बनाया है शेडिंग की थोड़ी सी प्रॉब्लम में लेकिन मुझे लगता है कि इनकी ड्रॉइंग काफी अच्छी है पोटेंचल काफी जादे है इनके अंदर त्रिप्ती कॉर्ड धाउंसी ने बनाया था इनकी आर्ट में बहुत पहले फीचर करने वाला थे इन्होंने इसमें सब्मिट नहीं किया है और बहुत ही कमाल की ड्रॉइंग बनाया थी जब मैंने रियलिस्टिक आईस का टुटोरियल दिया था तब उन्होंने मुझे इंस्टा पर मैसेज किया था और बहुत ही अच्छी लग रही है इनकी आईस और यह महेंदर सिंग धोनी और टोनी स्टार को एक साथ बनाया है मुझे लगता है यह दोनों लोग के बहुत ही बड़े फैन है बहुत ही अच्छी है शेडिंग थोड़ी सी मुझे लगता है और डार्क हो सकती थी बाकी मुझे प्रपोर्शन्स और इन सारी चीज़े में क के साथ आप काफी इंप्रूब कर जाएगी है बहुत ही अच्छा मतलब सब्जेक्ट चूज किया इन्होंने क्यूंकि जो स्किन पर टेक्ट्चर है वह बहुत ही रेर होता है ऐसा टेक्ट्चर इन्होंने एनाइम करेक्टर बनाया है और मुझे लगता है कि आपको रियलिस बहुत ही अच्छा है मुझे लगता है जो मुझे सबसे यादे क्या पसंद है इस ड्राइंग में जो ये आईज है आईज में जो शाइन दे रखी है वो काफी अच्छी लगी मुझे और एश्वरया राई की जो आईज में जो चार माता है वो उनके जो प्यूबल में जो आमें वो आया है इस ड्राइंग में ये बनाया है इन्होंने कर्ली हेर्स वाली हेजल आईज वाली लड़की को जो कि मतलब मुझे लगता है इनकी फैंटेसी होगी इंप्रूफ कर सकते हैं और जादे पोटेंशिल है इनके अंदर और ये सिल्वस्ट्रे स्टेलॉन को बनाया है शेडिंग मुझे लगता है थोड़ी सी वीक है और आप काफी इंप्रूफ कर सकते हैं टाइम के साथ बहुत ही अच्छी है ये थौर बना रखा है प्रपोर्शन्स थोड़े से गड़वड है आपको पहले प्रपोर्शन्स पर काम करने चाहिए सबसे पहले एक पैंसिल रवर इठाईये शुरू हो जाईये जो मर्जी वो बनाईये कभी ये मत सोचिए कि मुझे बस यही बनाना है थोर ही बनाना है आप simple एक circle बना सकते हैं, cube बना सकते हैं, कुछ भी बना के आप practice कर सकते हैं इन्होंने emotions capture करने की कोशिश किया है एक बच्चे और मा का, बहुत ही अच्छा है मुझे लगता है कि इन्होंने emotions बच्चे के तो अच्छे capture किया है लेकिन थोड़ी shading की problem है, और color pencil में मैं समझ सकता हूँ, shading में थोड़ी problem आती है colors को समझने में, लेकिन आप time के साथ काफी अच्छा improve कर जाएंगे और ये बनाया है नोने मेरा favorite spider man, बहुत गजब लग रहा है जो पीछे से ऐसे mask में से ये दिख रहा है, वो काफी अच्छा लग रहा है मुझे और ये हिमादास को बनाया है, आप जानते हैं हिमादास ने हमें proud किया है इंडिया को proud किया है, इंडिया को उच्चाईयों पे पहुचाया है हिमादास ने नमबर वन एटलीट है, मैंने भी बनाई है, उनकी एक ड्राइंग, आप इंस्टेग्राम पे फालो कर सकते हैं, मुझे ये मेरा इंस्टेग्राम हैंडल है कुछ ऐसी ड्राइंग्स भी देख सकते हैं जो मैंने सिर्फ इंस्टेग्राम पे पोस्ट की हैं उसका मैंने यूट्यूब वीडियो नहीं बनाया है और यह कलंक मूवी का कोई सीन है मैंने देखी तो नहीं है लेकिन मुझे यह बहुत ही अच्छी लगी क्यूंकि दो लोग के बीच के जो इमोशन सेना जो प्यार वाले गजब के हैं और यह इन्होंने विराट कोली को बनाया है बहुत ही जबरजस्त लग रहा है शेडिंग ब नहीं तो फोटो भी काफी अच्छी आती और बेर्ड में आपको हाइलाइट की जरुरत है बेर्ड में आप हाइलाइट दी यह बहुत ही गजब का आएगा और इन्होंने रियलिस्टिक आइस बनाई है फ्रेंड्स सेम आइस बनाई है जो हम पहले देख चुके हैं लेकिन थोड़ी सी आपको थोड़ी सी और प्रैक्टिस की जरुरत है लेकिन काफी अच्छा कर रहे हैं आप डाइमेंशन्स आपके अच्छे हैं प्रॉपर हैं मैं आप लोगो एक चीज बताना चाहूंगा फ्रेंड्स मतलब इतनी डार्क लाइन्स मत बनाया करिया आउट्लाइन है इनकी ड्राइंग में मैंने इनकी ड्राइंग पहले भी देखी है और मुझे लगता है हाइलाइट्स बालों में थोड़ी कम है और हाइलाइट्स की थोड़ी सी कमी है लेकिन प्रपोर्शन बहुत ही गजब है अगर बोला रनवीर सिंग तो पूरा रनवीर सिंग ही लग हुआ हुआ है तो यह बहुत ही अच्छा लगा आप लोग बताईएगा कमेंट सेक्षिन में क्या मैसेज आपको लगा जरूर से और अगर आप देख रहे हैं तो आप भी बताईएगा आपका क्या इंटेंशन था यह बनाने के पीछे और यह शिवलिंग के पास एक बच्चे को खेलते हुए बनाया है बच्चे का जो इमोशन्स है शिवलिंग के उपर हाथ मारने का चूने का उसे टच करने का वह भी बहुत बढ़िया है curiosity है बच्चे के अंदर यह है क्या घोड़ा पावर का प्रतीत होता है और बहुत ही अच्छी masculine power दी है इसमें लेकिन shading काफी अच्छी है background इन्होंने बहुत अच्छे से shade किया है ऐसी drawings में friends background बहुत ही जादे matter करता है क्योंकि जो आपको वो dreamy effect और misty effect जो देना होता है वो देना बहुत जरूरी है ऐसी drawings का charm ही वही होता है और ये रनवीर सिंग को बना आए इन्होंने इन्होंने शायद मुझे लगता है कि सिर्फ एक grade की pencil यूज़ किये अगर सिर्फ एक grade की pencil यूज़ करके इन्होंने ये achieve किया है तो मैप कहूंगा आप अच्छे quality pencil लीजिए और नहीं ले सकते हैं तो मेरे 10K subscriber पूरे करिए कुछ भी करके forward करी अपने family को forward करी चाहिए जिसे forward करी मैं बेजूंगा आपको pencil staidler की giveaway में मुझे ये concept इनका अच्छा लगा कि इन्होंने जे के अंदर उसका जो negative part है ये जो negative part है ये काफी अच्छा दिखाया है vibrant color यूज़ करने की विज़े से ये काफी सुन्दर दिख रहा है इसा लगता है कि ये painting काफी अच्छी है क्योंकि इसमें emotions बहुत जुड़े हुए हैं और मुझे लग रहा है कि ये औरते अपनी पुरानी यादे जो हैं ये काफी बड़ी हो चुकी हैं बच्छपन की यादे अपनी साय देख रही हैं या कुछ ऐसा और वो feelings मतलब इन्हों हुने काफी अच्छा बانाया हैं अक्ष्ये गumar को बनाया है बहुत ही अच्छा है अगर सिर्फ नार्मल पैंसिल यूजे करके बनाया है तो काफी अच्छी ड्राइई है और अक्ष्ये गुमार ही लग रही है ये बहुत अच्छी बात है एक portrait की है इन्होंने butterfly बनाया है बहुत ही अच्छे तरीके से जो मतलब texture जो होता है butterfly के पंको का वो बहुत ही खुबसूरत दिया है इन्होंने राधा और मेरे खाल से राधा और क्रिश्न को बनाया है painting है जो दाड़ी है वो एकदम geometrical बना दिया है geometrical दाड़ी नहीं होती रियल में इतने तरीके इतने अच्छे तरीके से शेव दाड़ी कौन सा बारबर काट पाता है ये बताओ मतलब सही है अब भाई आपकी ड्राइंग आप कुछ भी बना सकते हो मैं तो कुछ भी बनाता हो यार जब मैं नखना पड़ेगा विराट कोली को बनाया है मुझे लगता प्रपोर्शन थोड़े से गड़बर हैं और शैडोज और मिड टोन गायब हैं ये पोट्रेट फ्रेंड्स मुझे बहुत ही पसंद आई क्योंकि इसमें बहुत ही अच्छी मिड टोन डार्ट शेड्स और जो हाइलाइट्स हैं वो बहुत ही अच्छे तरीके से दिया हुआ है और बहुत ही अच्छी ड्राइंग हैंकी और ये काफी प्रोग्रेस कर सकते हैं अगर अपनी ड्राइंग को अच्छे लेवल पे और ले जाना चाहें प्रोफेशनल लेवल पे और इन्हों ने बीबी की वाइन्स को बनाया आर्टलाइन पैंसिल से दिख रहा है आर्टलाइन पैंसिल यूज़ किये नों ने बहुत एक कमाल का बनाया है पस थोड़ी सी प्राब्लम यह है कि जो इन्होंने हाइलाइट्स दी है मैं painting तो उतनी जादे नहीं करता लेकिन मैंने portrait paintings कर रखी है आगे try करेंगे बहुत ही अच्छी अच्छी painting और पेडों में और जादे green colors ये डाल सकते थे green के अलग-अलग variants डाल सकते थे dark shade डालना बहुत ज़रूरी था क्योंकि forest दिखा रहे हैं आप तो forest में dark shade तो होगा ही होगा और इन्होंने pen से बनाया है drawing बहुत ही freehand तरीके से लग रहा है इन्होंने ये drawing बनाई है और इसका चार मलग ही दिख रहा है क्योंकि ये freehand है और ये खतरनाक सी devilish ची drawing बनाई है लेकिन जितनी खतरनाक बनाई है उससे खतरनाक इन्होंने editing कर रखी है तो भाई आप लोगों से मैं request करता हूँ ऐसी editing मत करो मतलब ऐसी editing करोगे तो यार drawing आपकी खतम हो जाएगी मतलब dark करने के चकर में आप कुछ भी कर रहो भाई ऐसा मत करो प्लीज जो cracks दिखाए हैं इन्होंने यहाँ nose के पास और जो flowers बना रखे हैं flowers में थोड़े और soft shades आपको use करने थे क्योंकि आपने dark shade आपने skull में use की हैं उतनी dark shade आपने flowers में भी use कर दी हैं इसलिए flowers की जो कोमलता है वो चली गई है लेकिन काफी अच्छा concept है आप इसे बहुत अच्छा improve कर सकते हैं यह drawing बहुत ही अच्छी है और इन्होंने mandala art बनाया है जो कि मुझे बहुत ही कमाल की लगी मतलब यह mandala art में जितना time और effort लगा है और बहुत patience और बहुत बारीक काम है तो ऐसी drawing के लिए मेरी तरब से बहुत ही filmy type का लग रहा है मतलब filmy look का रहा है लेकिन मुझे लगता है beard थोड़ी सी और अच्छी बना सकते थे आखे मुझे बहुत पसंद आई जो आखे बनाई है इन्होंने बहुत ही कमाल की बनाई है और बहुत ही filmy type का लुक का रहा है आखे बहुत clear कर रही है ऐसा लग रहा है कि इसने कुछ सोना होना देख लिया है उदर बहुत ही अच्छी ड्राइं है शेड्स पर थोड़ा और ध्यान दीजिए और थोड़ी जो लाइन से हैं एकदम ही गायब कर दिया आपने और ये है आदित शर्मा आर्ट्स वन आफ माइटर्स लेकिन इन्होंने भाई मेरे सामने घुटने टेक दिया है ऐसा कुछ भी नहीं है जितने भी लोग हैं जितने भी मतलब हेटर्स हैं या डिसलाइक करते हैं वीडियो को मुझे उससे कोई फर्थ ने पड़ता सबका अपना अपना उपीनियन होता है जिसे मेरा वीडियो ना पसंद आया भाई डिसलाइक करो, हेट कमेंट्स करो या कुछ भी बोलो मैं उसको हमेसा पॉजेक्टिवली लेता हूँ और अपने वीडियो को इंप्रूव करने की कोशिश करता हूँ और इन्होंने बहुत ही अच्छी ड्रॉइंग बनाई इनकी ड्रॉइंग मुझे सबसे अच्छी लगी पैंसिल, कलर पैंसिल में इन्हें कलर की बहुत ही अच्छी नॉलेज है मुझे खुशी हुई जानके कि मेरे हेटर्स काफी अच्छी ड्राइंग करते हैं इन्होंने रतन टाटा को बनाया है इनका जो स्टाइल है वो काफी अच्छा लगा मुझे देखके क्योंकि इन्होंने जो hairs बनाया है और जिस तरीके से lines का use किया है मैं बोलता हूँ आप से बहुत dark line मत यूज किया गरिया आप लोग सिर्फ आउटलाइन में dark line यूज करते हैं इन्होंने in face shading में dark line का use करके और soft shading का भी use किया इन्होंने दोनों का combination किया है मुझे देखने पर लगा ये first time digital art है लेकिन ये digital art नहीं है इन्होंने pencil का use करके बनाया है बहुत ही बढ़िया ड्राइन style है इनका और ये एक बच्चे और माँ गा emotions लाने की खोशिश की है इन्होंने बहुत ही अच्छा है लेकिन ऐसी photos को जब भी आप choose करिए तो मैं suggest करूँगा आप expressions पे जादे focus करिए close up होना चाहिए आखे दिखनी चाहिए face दिखना चाहिए तक तो जाके मतलब लगेगा ना कि हाँ ठीक है emotions आप capture कर पा रहे हो क्योंकि face से ही capture होगे emotions इसलिए मैं suggest करूँगा आप लोग इस तरीके की ड्राइन जो है उसको close up shot ही लीजिए और यह इन्होंने बहुत ही अलग टाइप की concept ड्राइन की है इन्होंने half अपना face रखा है और half ड्राइन रखी है जो की काफी अच्छा symmetrical लग रहा है मुझे लगता है इन्होंने symmetry पर काफी काम किया है shading में मुझे थोड़ा सा plastic shading टाइप का लग है लेकिन बहुत ही अच्छा texture दिया इन्होंने skin का और जो beards है वो भी काफी अच्छी बनाई है ये इनकी पूरी drawing है और भाई इस drawing के लिए मैं क्या बाता हूँ मतलब सबसे बढ़िया drawing मुझे अभी तक की लगी वो ये है इन्होंने कार्तोस बनाया है और गजब की details आपको मैं दिखाना चाहूँगा ये देखिए आप details इसकी देखिए इसकी details देखिए आप ये जो cut marks है लग रहा है कि पुराने cut marks है और जो wrinkles दिये हैं इन्होंने गजब के दिये हैं मतलब ये drawing देखके मैं सच में मैं बहुत जादे excited हो गया था कि ऐसे लोग भी मेरे subscribers में हैं मुझे बहुत खुशी हुई और बहुत ही टाकत वाली feeling आई अपनी army strong होने वाली है और इन्होंने बनाई है portrait किसी की और color pencil में बनाई है बहुत ही अच्छा है लेकिन shading की थोड़ी से गड़वड़ी है eyes के नीचे का जो puff दिया है इन्होंने बहुत ही अच्छा दिया है अच्छे cutest drawing है और जो ऐसे लाल-लाल से रोजी-्रोजी वाले गाल दे दिया है और बहुत ही अच्छा वैसे ही रोजी-्रोजी दिल उड़ रहा है तो बहुत ही ऐसा romantic सी feeling आ रहे है मुझे लगता है अपनी girlfriend के लिए बनाया था आपने thumbs up एक ही drawing को दो बार बनाना यार बहुत ही मुश्किल का काम है मतलब सच में boring काम है और ऐसा boring काम क्यों किया भाई दूसरी बार बनाने के बाद आपका interest lose हो जाता है किसी भी एक subject space से और उसके बाद अपने full effort आप नहीं दे पाते हैं और ये शारुक खान बनाया है मेरे एक छोटे दोस्त ने 14 years से भी कम है और इन्होंने जो शारुक खान को बनाया है उसके expressions नहीं ला पाए लेकिन कोशिश बहुत ही तगडी वाली रही है glasses मुझे बहुत अच्छे लग रहा है जो glasses बनाया है उसमें जो shine है और ये मुझे लगता है मैंने ribbon के glasses बनाया था आपने अर्मानी बना दिया है ये अर्मानी का sign है ये वरुन धवन बनाया है इन्होंने बहुत ही अच्छा है दाडी का look इन्होंने बहुत ही अच्छे देने की कोशिश की है लेकिन मुझे लगता है ये और अच्छा कर सकती थी साहिल खान body builder तो body में जो veins आपने दिये हैं काफी अच्छे दिख रहा है लेकिन अगर आप थोड़े और dark sheet यूज़े लगता है वो और जादे realistic दिखते है और ये थौर को बनाया है तील कलर और ग्रे कलर का combination बहुत ही बढ़या है और जो इन्होंने helmet बनाया है वो मुझे काफी अच्छा लगा कलर कॉम्बिनेशन बहुत ही बढ़या है ग्लू और मजेंटा का क्यूटी पाई ऐसे कडली कडली हो रहा है इन्होंने जो वेनम के दाद बनाया है वो मुझे काफी अच्छे लग रहा है और आखे जो बनाई है जो आखे वेनम की है वो भी अच्छी है और जो नॉर्मल हीरो है उसकी भी आखे बहुत ही अच्छी है हेर्स इन्होंने बहुत ही अलग स्टाइल के बनाया है पता नहीं क्यूँ मतलब इन्होंने हेर्स जो बनाये है वो टिपिकल हेर की तरह तो नहीं बनाये लेकिन पता नहीं क्यों मुझे पसंद आ रहे हैं मतलब उसमें जो लुक है वो बहुत ही अच्छा लग रहा है मतलब फॉर्नर वाला पूरा लुक आ रहा है ऐसा नहीं फॉर्नर को इंडियन बना दिया और इंडियन को फॉर्नर बना दिया यह बहुत ही अच्छा बनाया है इन्होंने लेकिन ट्राइ अच्छा है और यह इट मूवी का बनाया है इन्होंने क्लाउन यह क्लाउन ब्राइंट इनकी बहुत ही गजब की है है रियलिस्टिक है और जो भी दोस्त इन्हें फॉलो करना चाहते हैं फॉलो कर सकते हैं यह केसरी मुवी की है अक्षे गुमार की अच्छी ड्राइंग है वही मैं जो कॉमन मिस्टेक सब में पॉइंट आउट कर रहा हूँ शेटिंग आउटलाइन थोड़ी से गड़ बढ़ रहा है जो इन्होंने रेड मार्क बनाया है उसमें जो हाइलाइट्स दिये वो मुझे काफी अच्छी लग रही है रेलिस्टिक है काफी बहुत ही कमाल के ट्राइंग है और यह सफोकेट होती लड़की बनाई है पनी से सफोकेट हो रही है मतलब इस तरीके का सब्जेक्ट चूज करिए आप कुछ अलब चूज करने की कोशिश किये इसके लिए रेलिस्टिक है थोड़ा सा पसीना मुझे लग रहा है सिर्फ एक जगह से नहीं गिरेगा अगर अगर पसीना आता है तो देखें यह देखें मेरे सर पे कैसे आ रखा तो पसीना आता है तो थोड़ा थोड़ा इधर उदर आता है फिर उसके बाट टपकता है इनका बाकी सर तो एकदम क्लीन लग रहा है और यहां से पस इनना टपग रहा है तो वो थोड़ा सा दिक्कत वाली बात है बाकी ड्राइंग बहुत ही कमाल की है और यह कोई जैड़ेशी का फैन मेरा फैन डैडपूल बनाया है वो भी जैड़ेशी स्टाइल में और जैड़ेशी की ड्राइंग मैं देखता हूँ काफी अच्छी है लेकिन उनका गलग नीश है और आप अगर उनका कॉपी कर रहे है तो मैं कहूंगा उसमें अपना टच जरूर दीजिए थोड़ा सा जो मसल्स बनाई है वो बहुत ही कमाल की बनाई है और जो शैड़ोस दी है वो भी बहुत कमाल की दी है मुझे बहुत पसंद है यह लग रही है और जो चैस्ट में शेडिंग दी है वो बहुत ही प्रॉपर है मुझे लगता है यह जो चैस्ट में यह जो कॉर्णर में थोड़ा सा थोड़ा जादे कॉर्णर कर दिया ऐसा नहीं होता है थोड़ा सा स्लांट होता है कभी भी हमारे मसल्स में कोई भी ऐसे एज लग रहा है, क्योंकि इन्होंने बहुत ही wisely देखिए, इसी तरीके से मैं बोलता हूँ आप लोग को काम करने के लिए, जो paper का texture है, यह paper का texture है, आप देख सकते हैं, यह paper का texture, यह paper का texture है, इन्होंने अपने skin tone के लिए उसे use किया है, हमेशा blending नहीं काम करती, आपको थोड़ा स दिमाग लगाना होता है, अगर paper textured है, तो आप उसको use कर सकते हैं, चीजों का texture लाने के लिए, जैसा कि इन्होंने use किया है, अपना skin texture लाने के लिए, बहुत ही कमाल की और realistic drawing है, और इन्होंने जो background color किया है, वो मुझे काफी पसंद आया, आप जब भी अपने subjects में जो भी आप बनाई है, उसमें अगर आप background दे रहते हैं, तो उसमें जान आ जाती है, और उस background से light जो reflect होके आती है, वो बहुत ही अच्छी लग रही है, तो बहुत ही अच्छी drawing है इनकी, और ये unique drawing है, थोड़ा सा अलग है, इनका जो style है, वो मैं कहूंगा pencil में बहुत ही अलग है बहुत ही artistic है और इनकी drawing के लिए भाई, कमाल की है, आप अच्छी drawing करो कि फोड़ दोगे आप, फोड़ दोगे, कोजिश करो आप कि इस तरीगे की drawing आप एक quality equipment लेके बनाने की बहुत ही अच्छी बनेगी, और भाई ये मुझे लगता है कोई telgu hero है, और shading में ये थोड़ी स अच्छे है, नरेंदर मोधी, नरेंदर मोधी color में बनाया है इनोंने, दाड़ी आपने थोड़ी जल्दी बाजी में बना दी, मुझे लगता है आप irritate हो गया, नरेंदर मोधी की दाड़ी इतनी ज़्यादे है कि कोई भी बंदा irritate हो जाएगा, तो आप थोड़ा सा patience रख है, वही कमी, फिर से जो इनोंने सबसे बड़ी कमी तो इनकी यह लगी, क्योंकि इनोंने पूरे जो hairs हैं, वो पूरे ही बराबर कर दिया है, तो ऐसे कपड़े जैसा लग रहा है, कपड़ा नहीं है, hairs है, उसमें strokes देने की जरुरत थी, आपको pencil से पूरा blend मत करिये, पूरी उनने बनाया है, लेकिन फिर वही बात, edit क्यों करते हो, बाई, क्यों, क्यों अपनी drawing का इस तरीके से, क्या बताऊं, मतलब, क्यों, अब भी drawing के साथ इतना अत्या चार क्यों, editing मत क्या करो, दोस्त, editing करने से drawing आपकी बिगड़ जाती है, तो कोशिच करिया, editing ना करने की, औ बहुत ही अच्छी drawing बनाई थी, इन्होंने लेकिन editing करने की वाइसे, गड़बड हो गई है, तो आप सभी लोगों को मैं सिर्फ एक चीज़ बोलना चाहूंगा, दोस्तों, कि जो भी मैं वीडियो बनाता हूं, कोशिच करता हूं, कि थोड़ा अलग content लाओ, वो boring सा content लाने की कोशिच नहीं रहती है मेरी, मेरे लिए बहुत ही आसान हो जाता, यहां चेयर पर मैं ऐसे बैट के आप लोगों को भोल दे, थोड़ा कुछ अलग सोचना थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो उम्मीद करता हूं, यह वीडियो आपको पसंद आया होगा, like, comment और share करना मत बुलना, और भाई जिनों ने पी पिछले वीडियो में डिसलाइक किया है ना, यार अब जाके उसको भटा दो, नहीं अटाओगे, अरे कोई बात ने आ रहा, कोई बात ने, अरे कर लो, इसमें भी कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, love you